हम लोग श्रीमद् भागवतम के तीसरे स्कंद के तीसरे अध्याय के सातवें और आठवें श्लोक को देखने का प्रयास करेंगे। आज की घटना यह है कि नरकासुर ने भगवान, नरकासुर को कल आपने सुना था, भगवान ने मार दिया। अब नरकासुर को मार करके वह उनके अंतःपुर में प्रवेश किए और जो बचा हुआ धन था उनके बेटे को, यानी कि उसके बेटे को, नरकासुर के बेटे को, भगदत्त को दे दिए थे। अंदर जाके क्या देखा वह अब हम आज सुनने वाले हैं। भगवान अंदर जाके क्या देखते हैं, क्या करते हैं, उसको देखते हैं। मेरे पीछे बोलिए। तत्राहृतास्ता नरदेव कन्याः कूजेन दृष्ट्वा हरिमार्त बंधुम।
तत्रायतास्ता नरदेव कन्याः कुजेन दृष्ट्वा हरिमार्तबन्धुम्।
उत्थाय सद्यो जगृहु प्रहर्ष व्रीडानुराग प्रहितावलोकैः।
उत्थाय सद्यो जगृहो प्रहर्ष व्रीडानुराग प्रहितावलोकैः।
तत्राहृतास्ता नरदेव कन्याः कूजेन दृष्ट्वा हरिमार्तबन्धुम्।
तत्राहृतास्ता नरदेव कन्याः कुजेन दृष्ट्वा हरिमार्तबन्धुम्।
उत्थाय सद्यो जगृहु प्रहर्ष व्रीडानुराग प्रहितावलोकैः।
उत्थाय सद्यो जगृहो प्रहर्ष व्रीडानुराग प्रहितावलोकैः।
तत्राहृतास्ता नरदेव कन्या कूजेन दृष्ट्वा हरिमार्तबन्धुम्।
तत्राहृतास्ता नरदेव कन्या कुजेन दृष्ट्वा हरिमार्तबन्धुम्।
उत्थाय सद्यो जगृहु प्रहर्ष व्रीडानुरागा प्रहितावलोकैः।
उत्थाय सद्यो जगृहो प्रहर्ष व्रीडानुराग प्रहितावलोकैः।
बोलिए। ना यह नहीं, तत्राहृतास्ता, हृत, हाँ बोलिए।
तत्रायतास्ता तत्राहृतास्ता नरदेव कन्या कुजेन दृष्ट्वा हरिमार्तबन्धुम्।
तत्राहृतास्ता नरदेव कन्या कुजेन दृष्ट्वा हरिमार्तबन्धुम्।
उत्थाय सद्यो जगृहो प्रहर्ष व्रीडानुराग प्रहितावलोकैः।
उत्थाय सद्यो जगृहु प्रहर्ष व्रीडानुरागा प्रहितावलोकैः। काफी क्रिएटिव किड्स हैं। <laughs> पहले हम समझ गए कि वो खिचखिच से दिक्कत आएगी तो अब लिखना शुरू कर दिया। Good writing skills, very nice. चलिए देखते हैं।
This is right, this is not disturbing at all. Write a commentary on Shrimad Bhagavatam or something like that. अनुवाद, उस असुर के घर में, किस असुर के घर में? नरकासुर के घर में नरकासुर द्वारा हरण की गई सारी राजकुमारियाँ दुखियारों के मित्र भगवान को देखते ही चौकन्नी हो उठी। चौकन्नी का अर्थ यहाँ पे है उत्साह से खड़ी हो गई। वाह कृष्ण और हीरो हैज कम। उन्होंने अतीव उत्सुकता, हर्ष तथा लज्जा से भगवान की ओर देखा और अपने को उनकी पत्नियों के रूप में अर्पित कर दिया। अपने को उनकी पत्नियों के रूप में अर्पित कर दिया, अर्थात उन्हें पति के रूप में स्वीकार कर लिया। तत्र, वहाँ नरकासुर के घर के भीतर, घटना समझ में आ रही है ना, उसको मारा, उसके बेटे को उसका बचा हुआ धन भगवान ने दिया, उसके बाद वह उसके अंतःपुर में प्रवेश किए। कूजे न भौमासुर के द्वारा आहृतः हरण करके लाई गई ताह नरदेव कन्या, वे सब राजकुमारियाँ। तो यहाँ पे समझना होगा नरदेव मतलब राज, राजा होता है, और इसके अलावा स-, ऋषियों की और देवताओं की भी कन्याओं वहाँ पे उपस्थित थी। आर्त बंधुम हरिम, दुखियारों के मित्र श्री हरि को दृष्टवा। तो अब देखिए यहाँ पे हरि शब्द क्यों है? क्योंकि यहाँ पे राजकुमारियाँ किस अवस्था में हैं? आर्त हैं, दुखी हैं, उनको अब कोई स्वीकार नहीं करने वाला। देखिए कुछ बातें मुझे भी रिसेंटली समझ में आई। परम पूज्य वृंदावन चंद महाराज समझा रहे थे कि एक लड़की के लिए विवाह सबसे महत्वपूर्ण, अ, घटना होती है उसके जीवन में। ये भाई जॉब तो है नहीं कि आज यहाँ से स्विच ओवर करके वहाँ कर लिए, वहाँ से स्विच ओवर कर लिए, यहाँ कर लिए। एक प्रॉपर पति मिलना एक बहुत महत्वपूर्ण घटना है एक लड़की के लिए। उसे बड़ी चिंता रहती है। रहती होगी? नहीं, नहीं रहती। <laughs> हाँ, मतलब रहती है कि किससे शादी होगी, पता नहीं कैसे निकलेगा, सास कैसी निकलेगी, क्या होगा, कैसे घर में जाऊँगी, ये चिंता रहती ही है। प्रेम करेगा कि नहीं करेगा। तो अब, अब आप ये सोचिए, सारी, सारी की सारी उत्कृष्ट को-, कोटि की लड़कियाँ हैं, सज्जन पुर-, पुरुषों की लड़कियाँ हैं। अब स्वाभाविक सी बात है ये वृत्ति उनके मन में रहेगी ही, और ऐसी अवस्था में आ गई कि एक असुर ने उन्हें किडनैप कर लिया है और उसके बाद कोई उनको स्वीकार नहीं करने वाला था। कठिनाई में हो गई कि नहीं हो गई वो? आर्त दुख, ये दुखी नहीं हो गई बताइए? जबरदस्ती किडनैप कर लिया और वो भी असुर, और उससे तो, उससे तो इंद्र भी लड़ नहीं पा रहे हैं। आपने सुना था ना कि इंद्र का वज्र भी इसके इनके नरकासुर के आगे विफल हो गया था, उसके भाले के आगे, है ना। तो अब जब इंद्र नहीं बचा पा रहे हैं, इंद्र उसको नहीं हरा पा रहे हैं, तो इस जगत का कोई राजा कैसे हराएगा? मुझे बस इस बात पे आश्चर्य है कि भीष्मदेव आदि को क्यों नहीं बोला गया कभी, किसी ने कंप्लेन क्यों नहीं करी? I don't know why. He is, वो तो, वो भी अजय वीर थे, लेकिन क्यों उससे झगड़ा नहीं किया मुझे नहीं पता, लेकिन जो भी हो नहीं कर पाए। <clears throat> जो वज्र जब देवता नहीं हरा पा रहे हैं तो फिर इंसान कैसे हराएगा? मतलब अजीब सी बात है, बहुत ही अद्भुत असुर था वो। तो इसलिए इनको यहाँ पे आर्त बंधुम हरिम दृष्टवा, भगवान के विभिन्न गुण हैं, तो इसमें यहाँ केवल, यहाँ पे कृष्ण नहीं कह रहे हैं, यहाँ पे हरि कह रहे हैं। इनके दुखों को, हमारे दुख को ये हर लेंगे। जैसे कोई भिखारी है तो वह व्यक्ति को धनी देखता है क्योंकि उसे धन की आकांक्षा है। तो यहाँ ये दुखी हैं इसलिए इनको हरि के रूप में देख रही हैं, जो सभी के सर्व अमंगल हरे प्रेम दिया हरे मन, सबके अमंगल को हरने वाले हैं, ऐसे हरि को देखा। देखकर सद्यः उत्थाया, उत्थाया मतलब खड़ी हो गई थी, इसीलिए प्रभुपाद ने अनुवाद किया चौकन्नी हो गई। तो चौकन्नी का मतलब ऐसा, ऐसा नहीं, चौकन्नी मतलब ऐसे खड़े हो जाते ना, कौन आया ऐसे करके। उन्हें तो कोई होप्स ही नहीं थी। अगर कोई ऐसी अवस्था में रहेगा तो कोई उसका किसी की कोई ऐसी आशा होगी कि उसे मुक्त किया जा सकता है? बिल्कुल नहीं कर सकते। तो कह रहे हैं सद्य उत्थाया, तुरंत खड़ी हो गई और प्रहर्ष, बहुत प्रसन्न थी। हर्ष मतलब खुशी और प्रहर्ष मतलब बहुत अच्छी खुशी। व्रीड लज्जा, लज्जा क्यों? क्योंकि अब उन्हें, उन्हें पति के रूप में स्वीकार कर रही हैं। अनुराग आसक्ति पूर्वक प्रहित अवलोकई, उत्सुक चितवनों से देखकर, उत्सुक मतलब समझ रहे हैं, उत्कंठा से देख करके, उत्कंठित आंखों से देखा उन्होंने। जगृहु भगवान को पति के रूप में वर्ण कर लिया। स्पष्ट है, श्लोक देख लीजिए। तत्र वहां पे आहरतास लाई गई थी, अपहरण करके लाई गई थी, ताह ता दे नरदेव कन्या, वह सारी राजकुमारियां नरदेवों की कन्या अर्थात राजाओं की कन्याएं, कूजे ना, किसके द्वारा? भौमासुर के द्वारा ले आई थी। क्या देखी वो? तो कह रहे हैं दृष्टवा हरिमार्त बंधु, उन्होंने हरि को देखा जो कि आर्त बंधु यानी कि हम्म, दुखियों के उद्धार करने वाले। लेकिन बंधु का मतलब क्या होता है? संबंधी। दुखियों के एकमात्र संबंधी भगवान हरि। एक बात आ जाती है कि हरि को ही आर्त बंधु क्यों कह रहे हैं? देखिए, जब व्यक्ति खुद ही दुखी है वो दूसरों के दुख को कैसे हरेगा? <laughs> अब आप कहेंगे दुखी कैसे है? इस जगत में हर व्यक्ति अभाव में है। यद्यपि हम एक दूसरे की सहायता करने का प्रयास करते हैं, करना भी चाहिए, लेकिन आप जानते हैं कि हम सभी लोग किसी न किसी रूप में अभाव में हैं। एकमात्र हरि ही हैं जो सभी का दुख हर सकते हैं, क्योंकि उन्हें किसी बात का कोई अभाव नहीं। जैसे, जैसे मान लीजिए मैं कोई टीका पढ़ाना चाहता हूँ, बड़ा बहुत अच्छी बात है पढ़ाना चाहते हैं, लेकिन टीका समझ में नहीं आई तो किस बात का अभाव है मुझे? ज्ञान का अभाव है, नहीं बोल पाऊंगा, है ना। जैसे आज मैं सुबह गीता क्लास देना चाह रहा था, लेकिन शक्ति का अभाव था, थक गए, रात में नींद नहीं पूरी हुई, तो शक्ति का अभाव। तो भगवान के संग तो ऐसा है नहीं, अरे अब तुमको बचाने तो आ रहे थे लेकिन गरुड़ थक गया या मैं थक गया, मेरी लक्ष्मी जी से लड़ाई हो गई, ऐसे बहानेबाजी भगवान नहीं करते हैं। हम लोग करना भी चाहें किसी का उपकार तो उसमें हम ही फंसे हैं बहुत जगह।
तो यहाँ तो देख ही रहे कि कैसे भगवान ने सारे मंगलों को हर दिया, सारे असुरों को मार कर, मार दिया, हरि है और आर्त बंधु, वह दुखियों के। बहुत अच्छा है, पता है, ये हरे शब्द बड़ा इंटरेस्टिंग है ना। अच्छा ये बताइए, क्या हम लोग ये अनर्थों से आर्त नहीं होंगे, परेशान नहीं होंगे? तो हमारे लिए बड़ा अच्छा ही शब्द है ना, आर्त बंधु। एक भक्त का कविता लिखा, कहा जब मैंने भगवान का नाम सुना दी भक्त वत्सल, तो मेरा हृदय बैठ गया। क्यों बैठ गया भाई? क्योंकि मैंने सोचा मैं तो भक्त हूँ नहीं, तो भगवान मुझसे प्रेम नहीं करेंगे। लेकिन जब मैंने भगवान का नाम सुना दीन वत्सल, तो मेरे हृदय में आशा आ गई, क्योंकि दीन तो मैं हूँ। तो उसी प्रकार से व्यक्ति यहाँ पे समझे कि आर्त बंधु एकमात्र आर्तों के आरती का निवारण करने वाले भगवान श्री कृष्ण हैं, हरि हैं। उनको देख करके सद्यः उत्थाया, तुरंत ही वह खड़ी हो गई, चौकन्नी हो गई। इससे पहले आप समझ सकते हैं वो उदास सी बैठी होंगी, शक्ल डाउन होगी, खाने को भी शायद ठीक से ना देता हो। मैं ये भूल गया कि वह किडनैप करके क्यों लाया था, मुझे याद नहीं आ रहा, मैंने पहले कहीं पढ़ा है, लेकिन किसी को याद हो तो बताइएगा। शादी करने के लिए लाया था, लेकिन सोलह हज़ार एक सौ से शादी क्यों करेगा? शक्तिशाली था तो, तो सोलह हज़ार एक सौ आठ क्यों नहीं? कुछ मैं कुछ कारण है इसका, कुछ कि वो ऐसा करेगा तो व्यक्ति अमर होगा, कुछ होगा, मुझे पता नहीं, भूल गया मैं। अगर किसी को याद हो तो रिसर्च करके बताना कि सोलह हज़ार एक सौ एक सौ क्यों लेके आया था, एक सौ एक क्यों नहीं, एक सौ आठ क्यों नहीं, या कुछ और प्लानिंग थी और लाने की, वी हैव नो आइडिया, लेकिन कुछ पढ़ा था मैं भूल गया क्यों। तो अगर कोई यहाँ पंडित जी हैं तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। उन्होंने जगृहु भगवान को पति के रूप में स्वीकार किया और किस प्रकार देखा? प्रहर्ष, अत्यंत आनंद से देखा, व्रीड यानी लज्जा से देखा, अनुराग यानी कि आसक्ति पूर्वक प्रहितावलोके उत्कंठित चितवन से देखा। एक बात छूट गई, अनुराग का क्या मतलब था? किसी को याद है अनुराग का अर्थ क्या था? अनुराग में क्या होता है? अनुराग में क्या होता है? अनुराग में तृष्णा बढ़ जाती है। भगवान के रूप को देखते हैं लेकिन और देखने की इच्छा होती है। अगर आपको याद हो तो हम लोग उसको पहले भी सुन चुके हैं। अनुराग वो था अवितृप्त दृशाम नीलाम वाला श्लोक था, उसमें ये बात आई थी कि भगवान ने अपने स्वबिंबम, अपने विग्रह को दिखाया, लोग तृप्त नहीं हुए थे, फिर भी भगवान ने अपने स्वरूप को खींच लिया। तो वहां बात आई थी कि जो भगवान के शुद्ध भक्त हैं वह अनुराग के स्तर पर है। अनुराग मतलब प्रेम के बाद वाली स्थिति है, तो उसमें भगवान को देखता है व्यक्ति लेकिन तृप्त नहीं होता था, और देखे और देखे, जितना देखता है उसकी तृष्णा बढ़ ही जाए, उसकी तृष्णा उसकी प्यास और बढ़ जाती है। तो इस प्रकार से यहाँ पे वर्णन है कि यहाँ पे वो अनुराग से देख रही थी, उनको तृप्ति नहीं हो रही थी भगवान को देखने के लिए, देखने के लिए।
देखने में कहना चाहिए। तो यहाँ पे एक फ़ोटो रखा गया है, देखिए किस प्रकार से सभी राजकुमारियाँ उस नरकासुर के महल में हैं और वहाँ पे वह भगवान श्री कृष्ण को बड़े अनुराग से देख रही हैं और भगवान श्री कृष्ण उन सभी को, उन उन सभी ने भगवान श्री कृष्ण को पति के रूप में स्वीकार किया। ये तो आसान बात थी, लेकिन उधर से थोड़ी दिक्कत वाली बात हो जाएगी ना कि कृष्ण तो एक ही हैं, अद्वय है, उनके अलावा तो कोई और है नहीं। तो पक्की बात है कि अब अब युद्ध राजकुमारियों में आपस में हो सकता है। <laughs> भगवान फिर कौन, आपने तो पति स्वीकार कर लिया, लेकिन वह तो सबको पत्नी नहीं स्वीकार करेंगे। वैसे जानती होंगी, स्वाभाविक सी बात है कि ये सामान्य व्यक्ति नहीं है। तो कैसे क्या होगा अभी नेक्स्ट श्लोक में देख लेंगे। उसको रिजॉल्व कर लिया भगवान कृष्ण ने अगले श्लोक में। तात्पर्य मतलब राजकुमारी को झगड़ा नहीं हुआ आपस में। तात्पर्य, नरकासुर ने बड़े बड़े राजाओं की अनेक पुत्रियों का अपहरण किया था और उन्हें अपने राजमहल में बंदी बनाकर रखा था, किंतु जब वह भगवान द्वारा मार डाला गया और जब भगवान उस असुर के घर में प्रविष्ट हुए तो सारी राजकुमारियां हर्ष से प्रफुल्लित हो उठीं और उन्होंने अप, उनकी पत्नियां बनने के लिए स्वयं को अर्पित कर दिया, क्योंकि भगवान ही दुखियारों के एकमात्र मित्र हैं। यदि भगवान उन्हें स्वीकार नहीं करते तो उन सबों के विवाहित होने की कोई संभावना नहीं थी, क्योंकि उस असुर ने उनको उनके पिता के संरक्षण से अपहरण किया था, अतः कोई भी व्यक्ति उनसे विवाह करने के लिए राजी न होता। वैदिक समाज की रीति के अनुसार कन्याएं पिता के संरक्षण से पति के संरक्षण में भेजी जाती हैं। चूंकि ये कन्याएं पहले ही अपने अपने पिता के संरक्षण से अपहृत की जा चुकी थीं, अतएव भगवान के अतिरिक्त उनके लिए अन्य कोई पति प्राप्त कर पाना असंभव होता और भगवान ने ऐसे व्यक्ति को भी स्वीकार किया। भगवान का कार्य है कि जो कोई जो किसी के द्वारा स्वीकार न हो, कृष्ण उनको स्वीकार कर लेते। पूतना तो आप सुन ही चुके हैं। एक भजन राधा गोविंद मंदिर में भक्त लोग गा रहे थे, हमको बहुत अच्छा लगा था, हम गा के बताने का प्रयास करेंगे। हाँ, जयपुर में, गोविंद गोविंद तुम्हारे चरणों में एक अदन भिखारी आया है, गोविंद तुम्हारे चरणों में एक अदन भिखारी आया है, इस जगत ने मुझे ठुकराया है, एक तू ही मोरा, एक तू ही मेरा सहारा है, गोविंद तुम्हारे चरणों में एक अदन भिखारी आया है। देखिए, ये भाव बहुत अच्छा है। अगर आप राजकुमारियों की स्थिति पे विचार करें तो उनके पास कोई योग्यता नहीं थी जिसकी वजह से वो कहें कि आप मुझे इस कारण से अपनी रानी के रूप में स्वीकार कर लें, पत्नी के रूप में स्वीकार कर लें।
और यही सबसे बड़ी योग्यता है। गॉट इट? ये जो भाव है कि भाई भगवान मेरे पे कोई योग्यता नहीं, योग्यता बस यही है कि मैं सबसे अधिक दीन हूं और आप दीन बंधु हैं। आमी तो अधम तुमी अधम तारणा, उभय संबंधे एई परम कारण। हरिदास ठाकुर जी ने भी यही कहा कि हे महाप्रभु, मैं आपसे कृपा इसीलिए मांग रहा हूं क्योंकि मैं सबसे अधिक पतित हूं और आप अधमों का तारण हैं। इस संबंध के कारण मैं आपसे कृपा मांग रहा हूं। दिस इज वेरी नाइस ना। अगर आपने को याद हो तो रुक्मिणी जी भी इसी प्रकार से बोल रही थी, अपनी अयोग्यता ही प्रस्तुत कर रही थी कि हम तो किसी योग्य नहीं है, आप अपनी कृपा से हमारा उद्धार कीजिए। तो ये बहुत अच्छी बात है। बात यहाँ पे आ रही है तो मुझे याद आ रहा है, अंबा, अंबिका, अंबालिका, इन तीनों का हरण करके भीष्म पितामह विचित्र वीर से शादी कराने के लिए लाए थे काशी राज के पास से। तो इनमें से कोई एक थी, मैं भूल रहा हूँ उसका नाम कौन सा है, बड़े सिमिलर नेम है, कुछ अलग अलग नाम होते तो याद भी रखता। एक लड़की थी, प्लीज हेल्प मी, जो बाद में शिखंडी बन गई, अंबिका थी, कौन थी पता नहीं, Amba, okay okay okay, Amba, Amba. So Amba ने भीष्मदेव को कहा कि मैं विचित्र वीर से शादी इसलिए नहीं कर सकती हूँ क्योंकि मैं शल्य से प्रेम करती हूँ। तो उन्हें बड़े सम्मान के साथ उन्हें शल्य के पास भेज दिया, लेकिन शल्य ने कहा कि ना, तुम्हें अब दूसरा पुरुष स्पर्श कर चुका है, जबकि वो पवित्र ही थी, लेकिन अब मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता। तो ये वैदिक नियम थे, वैदिक नियम थे। अब आजकल के नियम तो जो है उसको हम कुछ टीका करने के लिए यहाँ पर नहीं बोलना चाहते भागवत में। नोट, वहां भगवान कृष्ण ने सोलह हजार, नहीं मैं खाली ये बात बोली क्यों भाई, भीष्मदेव असुर नहीं है, वह वह अपहरण करके उनको किडनैप वगैरह नहीं करके लाए, अपहरण करके जरूर लाए, लेकिन वह विचित्र वीर से शादी कराने के लाए थे प्रॉपर तरीके से, और दो लड़कियों ने शादी कर भी ली। लेकिन इधर देखिए कि वो भी कितने देर की घटना होगी, दो तीन दिन की घटना हुई होगी, उसके बाद भी उनकी शादी नहीं हो रही थी, हुई नहीं। उसके बाद वो शिखंड मर गई, वो शिखंडी बनी, क्या क्या हुआ, बहुत झगड़ा हुआ। तो यहाँ पे आप देखिए कि इतने समय तक एक असुर के द्वारा अपहरण करके लाई गई स्त्री, स्त्री भी कहना चाहिए बल्कि राजकुमारी, उसका कितना बड़ा दुर्भाग्य होगा कि उसकी किसी से शादी ना हो। कोई राजकुमारी का कितना वैभव होता है बताइए, वहां से उठा करके पहले तो जेल में डाल देना, बहुत खराब होता है जेल, और उसके बाद अब जेल हो या कारागार हो या कह लीजिए कि महल ही हो, इसमें बंधन लगा हो, लेकिन वो बहुत खराब बात है। और ये जगत में विदित नहीं हो जाएगा, सबको पता भी है कि राजकुमारी का अपहरण हो गया, कितनी बदनामी होगी। आप देखिए लीला को ऐसे पढ़ के मत छोड़ दीजिए, कोई किसी की कोई लड़की घर से घर से उठ जाए तो पूरे मोहल्ले में बदनामी नहीं हो जाएगी बताइए। मैं थोड़ा सा और ग्रॉसली बता रहा था कि बात समझ में आई कि ये वाकई वह बहुत दुखी थी, ऐसा नहीं आप पढ़ के चल दीजिए आगे बस, वाकई वो बहुत दुखी थी। और किसी कोई राजकुमारी का कितना मतलब अपमान होगा बताइए। ऐसी अवस्था में भी देखिए पूरे जगत में बात प्रसिद्ध है, शास्त्र में वर्णित हो गई कि यह तो एक असुर के यहाँ चली गई थी, मतलब किडनैप कर ली गई थी, फिर भी उनका सम्मान होता है कि नहीं? उनके जीवन में एक काला समय आया कि नहीं आया था।
शास्त्र में भी बताया गया है। लेकिन भगवान की पत्नी बनी, भगवान को समर्पण किया तो उसी जीवन में दिखी। अब आज उनको महिषी कहा जाता है। भगवान की जो पट, पटरानियों के बाद जो रानियां थी उनमें उनको गिना जा रहा है। तो आप देख लीजिए, कोई व्यक्ति कितना भी नीचे निम्नतम अवस्था में पहुंच जाए, अगर वो नम्रता से भगवान को पुकारता है तो वो सर्वश्रेष्ठ अवस्था को पहुंच जाता है। नोट, वहां भगवान कृष्ण ने, अब नोट यहां से दे रहा हूं मैं, ये आपको दशम स्कंद से कुछ उसका ट्रांसलेशन, उसका जो सा-, सार रूप में है वहां पे बताया जा रहा है। ट्रा-, सार रूप नहीं, ये ट्रांसलेशन हैं वहां से, टेंथ कैंटो से, 58 चैप्टर था ना, 59 चैप्टर था, जो भी रहा हो वहां पे उसकी बात है। नरकासुर का वध है, उसमें से आ रहा है। वहां भगवान कृष्ण ने 16,000 से अधिक राजकुमारियां देखी, जिन्हें भौम ने विभिन्न राजाओं से बलपूर्वक छीन लिया था। जब स्त्रियों ने पुरुषों में सर्वोत्तम पुरुष को प्रवेश करते देखा तो वे मोहित हो गईं। उन्होंने मन ही मन उन्हें, जो कि वहां भाग्यवश लाए गए थे, अपने अभिष्ट पति के रूप में स्वीकार कर लिया। हर राजकुमारी ने इस विचार से कि विधाता इस पुरुष को मेरा पति बनने का वर दें, अपने हृदय को कृष्ण के विचार में लीन कर दिया। वैसे इंटरेस्टिंग कि विधाता कौन है, वही है जो उनके पति है, कोई और नहीं है, लेकिन वह है। इस प्रकार से आकर्षित थी। भगवान ने राजकुमारियों को स्वच्छ निर्मल वस्त्रों से सजवाया और फिर उन्हें रथ, घोड़े तथा अन्य मूल्यवान वस्तुओं के विशाल कोषों समेत पालकियों में द्वारका भिजवा दिया और जो बाकी बचा धन था वह भगदत्त को दे दिया, जो नरकासुर का बेटा था। शादी हो गई ना? हम्म, अभी शादी नहीं हुई है, शादी होगी द्वारका में, ऐसे लग रहा है। लेकिन नहीं नहीं, <laughs> ऐसा अजीब सा लग रहा है। इसमें तो लग रहा है कि भिजवा दिया, शादी वहां हुई, और यहाँ वाले श्लोक में लग रहा है कि शादी वहीं हुई। तो बाकी बातें तो टेंथ कैंटो में डिटेल में क्लियर होंगी। इस अब अगले श्लोक से लग रहा है कि एक ही मुहूर्त में सबके संग शादी किया और विधिपूर्वक शादी किया। Let us be confused in Krishna. <laughs> हमको नहीं पता, भगवान कुछ भी कर सकते हैं। ठीक है, मेरे पीछे बोलिए। अब इसके बाद वो शादी कर लिए। देखिए हो क्या रहा है कि विदु, उद्धव जी एकदम क्रोनोलॉजी में तो नहीं बोल रहे हैं, तो स्वाभाविक सी बात है कि वो डेटा को एग्जैक्टली नहीं प्रेजेंट करेंगे, हो सकता है ऐसा। तो अब टेंथ कैंटो में डिटेल में होगा कि वो लेके गए वहाँ शादी हो कि यहाँ कैसे शादी होगी, कन्यादान कौन करेगा, पृथ्वी माता? That's a difficult question. अब इसमें ये रिसर्च का विषय है भाई, बत-, आप लोग रिसर्च कर लेना कि शादी कहाँ हुई थी, क्या शादी के वेन्यू, वेन्यू बोलते हैं इसको, है ना, वि-, विवाह, विवाह मंडप कहाँ था वो आप लोग देख लेना, हमको नहीं पता। बट यहाँ पे बात ये हुई थी भगवान ने एक साथ शादी करी।
आसा मुहूर्त एकस्मिन् नानागारेषु योषिताम्।
आसां मुहूर्त एकस्मिन् नानागारेषु योषिताम्।
सविधं जगृहे पाणिन अनुरूपः स्वमायया।
सविधं जगृहे पाणिन् अनुरूपः स्वमायया।
आसा मुहूर्त एकस्मिन् नानागारेषु योषिताम्।
आसां मुहूर्त एकस्मिन् नानागारेषु योषिताम्।
सविधं जगृहे पाणिन अनुरूपः स्वमायया।
सविधं जगृहे पाणिन् अनुरूपः स्वमायया।
वे सभी राजकुमारियाँ अलग अलग भवनों में रखी गई थीं और भगवान ने एक साथ प्रत्येक राजकुमारी के लिए उपयुक्त युग्म के रूप में विभिन्न शारीरिक अंश धारण किए। उन्होंने अपनी अंतरंगा शक्ति द्वारा विधिवत उनके साथ पाणी ग्रहण कर लिया। तो इससे तो ये समझ में आ रहा है कि वहीं पे विवाह हुआ था। तो वो टेंथ कैंटो के अनुवाद में ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि वापस भेजा? फिर से बार पढ़ें क्या वहाँ पे क्या बोला था? यहाँ तो यही लिखा है कि पाल के अच्छा ये हो सकता है, अब समझ में आ रहा है कि सुंदर वस्त्र सजवाया, शादी करी और उसके बाद पालकियों में द्वारका भिजवा दिया। यही बात समझ में आती है। ये भी हो सकता है, ये हो सकता है ट्रांसलेशन बीच में वो बातें ना आई हो, तो देख लेते हैं। स्वमाया, भगवान ने अपनी अंतरंगा शक्ति से, माया मतलब शक्ति, स्व मतलब अपनी, नाना आगारेशु विभिन्न कमरों में अवस्थित आसाम उन सब योषिताम स्त्रियों के पाणीन अनुरूप हाथों को उनके अनुरूप धारण रूप धारण करके सविधम जगृहे विवाह की उचित विधि से स्वीकार किया। मतलब क्या हुआ इससे? यह सूचित हो रहा है कि इस व्यक्ति ने अब महल तो नहीं बनाए थे, लेकिन सोलह हजार एक सौ कमरे होंगे, उसमें हर राजकुमारी को रखा होगा, ऐसा लग रहा है। और भगवान ने क्या किया, यही विस्तार कर लिया अपने आप को सोलह हजार एक सौ। दूसरा, अब सबकी हाइट बराबर है क्या? हो सकता है कोई पाँच फुट छः की हो तो भगवान मान लो सात फुट की, इससे कैसे शादी करूंगी मैं, <laughs> इसको तो पानी भी नहीं दे पाऊंगी मैं। हो सकता है कि कोई अब छः फीट की हो और भगवान, मतलब ऐसे बोल रहा हूँ, भगवान छोटे होते तो अरे ये टिंगू से कैसे शादी करूंगी। <laughs> समझ में आ रहा है कुछ? ये एक बहुत बड़ी दिक्कत होती है कि लड़का देखने में अच्छा हो लेकिन अब दो तीन इंच दो इंच छोटा हो तो पत्नी लड़की कहेगी हम कैसे शादी करेंगे इससे, तो छोटा है। ये बहुत लंबा हुआ तो कहेगी ये तो बहुत ऊंचा है, झगड़ा कैसे करें, <laughs> अरे समथिंग होता है कैसे कंसिडरेशन। तो भगवान ने कहा किसी को कंप्लेन ना हो कि भाई हम बहुत बड़े हैं बहुत छोटे हैं, तो एकदम साइज के अनुसार, मतलब अनुरूप का मतलब ये नहीं कि बिल्कुल एकदम हाइट मैच किए होंगे, लेकिन जैसा जिसका हाइट रहा वैसे उसके अनुसार भगवान रूप धारण कर लिए, कस्टमाइज्ड। आठ नंबर कृष्णा, नौ नंबर कृष्णा, दस नंबर कृष्ण, क्या बोला जाए, भगवान विनोद अद्भुत कौतुक करते हैं। काफी अच्छा होता है ना, मान लो जिस लड़की शादी करना उसी के हाइट के हिसाब से हाइट हो जाए <laughs> तो ये तो बड़ा अच्छा हो जाता है। लेकिन भगवान ऐसा हर जगह नहीं कर पाता है इंसान, लेकिन भगवान ने ऐसा किया।
ऐसा कैसे कर दिया? तो पहला शब्द देखे नहीं आप, क्या शब्द लिखा है पहला? स्वमाया, अपनी शक्ति से कर दिया। और हर हर कमरे में भगवान ने अपने को ऐसे विस्तारित कर लिया। स्वाभाविक सी बात है कि वह समझ गई होंगी सभी लोग कि भगवान अब हमारे साथ हमेशा व्यक्तिगत रूप से रहेंगे। सारार्थ दर्शनी देख लीजिए, सॉरी श्लोक देख लीजिए। आसाम उन सभी राजकुमारियों से मुहूर्त एकस्मिन, एक ही मुहूर्त में, मुहूर्त मतलब 48 घंटे, शादी का मुहूर्त निकलता है ना, तो उसमें 48 घंटे के, अच्छा, क्षमा कीजिए क्या बोल गया मैं, 48 मिनट, उस 48 मिनट में ही शादी का वो जो स्वाहा हा होता है वो सब होना चाहिए, है ना, ऐसे तो होता है, यज्ञ होना चाहिए, तो एक ही मुहूर्त में होता है। हाँ ये बात बताना भूल गया मैं, हाँ ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर भगवान एक एक करके शादी किए होते तो 16,108 मुहूर्त कैसे निकलता? भाई मैं इसमें कुछ आपको जानकारी है भाई, शादी के एक दिन में, एक दिन में शादी के कितने मुहूर्त निकल सकते हैं, कुछ है जानकारी बताइए?
अलग अलग उचित समय के हिसाब से, ऑस्पिशियस टाइमिंग के हिसाब से निकल सकते हैं। दो
नहीं, 24 घंटे में कितने मुहूर्त निकल सकते हैं?
दो तीन निकल सकते हैं प्रभु जी।
दो या तीन। तो बस केवल दो या तीन लड़कियों की शादी होती, और नहीं तो होती तो सबकी फिर एक साथ में होती, एक साथ में होती तो मजा नहीं आता, मजा नहीं आता। तो भगवान ने अपने आप को, फिर वो लोग भगवान क्या करते हैं, मजा नहीं आता उसमें। भगवान ने सबको अपने अलग अलग इसमें विस्तारित किया। फिर एक और प्रश्न आ जाएगा तो कोई ना कोई तो कन्यादान जरूर किया होगा शादी के लिए। इसमें लिखा है सविधम, जैसी विधि होती है, तो उसमें एक विधि है कि कन्यादान करने वाली माता जी होती हैं, तो इससे यह भी सूचित हो रहा है कि और कोई माता जी तो है नहीं ना, उनके पिता हैं। तो इससे अगर, अगर यही मान ले कि वहीं शादी हुई, तो इससे तो यही सूचित हो रहा है कि अब पृथ्वी माता ही कन्यादान करी होंगी और वही अपने आप को हर जगह विस्तारित करवा, करवा ली होंगी, भगवान ने विस्तारित कर दिया होगा। ये सब माया से हुआ भगवान के। हम्म, तो कल्याण राय प्रभु कृष्णा बुक से भेज रहे हैं कि भगवान ने वहीं पे शादी करी, तो तुम यही स्वीकार कर रहे हैं। यस। तो नाना गारेशु योषिताम, जो स्त्रियां विभिन्न प्रकार के कमरों में थी उनमें सविधम विधि पूर्वक जो विवाह की सही विधि उसके द्वारा उसके साथ जगृहे पाणी, उनके हाथ को स्वीकार किया, मतलब पाणी ग्रहण किया, अर्थात उसके उनको पत्नी के रूप में स्वीकार किया। ऐसे ही होता है, मैं थोड़ा भूल रहा, शादी में क्या होता है, जो बेटी का हाथ है वो माँ या पिता, पिता देता है ना, मैं भूल गया, काफी विस्मृति हो रही है, अभी तो एक साल भी नहीं हुआ तो भूल गए कि किसने हाथ पकड़ाया था, कहे भैया अब तुम संभालो। <laughs> ऐसे ऐसे ही होता है ना, ऐसे ही होता है ना। यस, माता पिता दोनों देते हैं, अगर मान लो पिता नहीं हो तो माता देगी, तो इसका मतलब है कि निश्चित रूप से वहां पे माता जी होंगी, यानी पृथ्वी माता ही दी होंगी। कौन दिया होगा डिटेल में तो नहीं समझ रहे, लेकिन निश्चित रूप से ये विधि है, इसके बिना होने होगा नहीं। कन्यादान होना बहुत जरूरी है। कन्यादान मतलब कोई कन्यादान करने वाला होता है, अगर माता पिता नहीं होते तो फिर और कोई श्रेष्ठ व्यक्ति होता है जो करता है उनके बिहाफ पे, तो यही हुआ। अनुरूप, और उनके अनुरूप ही हाथ ग्रहण किया। अच्छा, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है ना, मान लो ऐसा लग रहा है कि लड़की का हाथ भी जिस तरह का होगा, साइज का होगा, उसी तरह भगवान ने भी कर लिया। भगवान का साइज मतलब हाथ मान लो एक फुट का होता तो इसके हाथ को मैं कैसे पकड़ूं? तो आप समझ रहे कृष्णा इज वेरी पर्सनल। मैं खाली ये कहना चाहता हूँ, कृष्ण बहुत व्यक्तिगत आदान प्रदान करना चाहते हैं अपने हर भक्त के संग। ये देखा आपने, हम्म, जतन महाप्रभु अपने भक्तों को प्रसाद खिला रहे हैं, उसको ये पसंद है उसे खिलाओ एक्स्ट्रा, उसको वो पसंद है वो तो परमात्मा, उसको वो पसंद है उसको और ये एक्स्ट्रा दो। Krishna is very personal. Krishna भगवान बहुत ही व्यक्तिगत रूप से आदान प्रदान करते हैं अपने भक्तों के साथ में। तो ये सब कैसे किया? स्वमाया, अपनी कृपा से, अपनी शक्ति से किया। सरार्थ दर्शनी श्री भगवान ने उन्हें सविधम अर्थात वैदिक विवाह के समुचित विधान द्वारा विधान अनुसार स्वीकार किया। क्षमा कीजिएगा, मैं ऐसे उपयोग कर रहा हूं शब्द, रख नहीं लिया। रखने का मतलब समझते हैं ना, ठीक है। किन महाराज से बहुत अच्छा कहते हैं कि ये विवाह यज्ञ जो है ये बहुत पवित्र यज्ञ है, जिसमें एक लड़का और लड़की दोनों ही निर्वाह करते हैं, वह एक दूसरे का दायित्व लेते हैं। एक, एक स्टूडेंट हमको बोल रहे थे, प्रभु जी हमको बहुत अकेला लगता है, ये लगता है, तो हमने शादी कर लो, तो कहते अरे उसकी जिम्मेदारी पूरा जीवन लेनी पड़ेगी। लेकिन वो गलत सोच रहे हैं, जिम्मेदारी आप ही को नहीं लेनी होगी, उसको भी तो लेनी होती है। माता जी लोग ही तो घर में भोजन बनाती हैं और बाकी सारे कार्य करती हैं। तो ये एक मिस्टेक है कि जिम्मेदारी केवल एक तरफ से लेनी होगी। यहाँ पे क्या वो केवल यही सोच रही हैं कि बस हमको जेल से निकालेंगे इसलिए शादी कर लेंगे, बाकी पिकनिक करेंगे? नहीं, इन लड़कियों की जिन सभी की भगवान से पति के रूप में संबंध बनाने की इच्छा थी, तो वह उनकी सेवा करना चाहती थी। ओके, यस। किंतु सोलह हजार आदि कन्याओं से एक साथ विवाह का अद्भुत कार्य उन्होंने किस प्रकार किया? हाँ, अब ये पे मैं जरूर बोलना चाहता हूँ। आप में से बहुत से लोग ये लोग शादी हो गई होगी, जिनकी नहीं हुई मालूम चल जाएगा। एक शादी एक लड़की से करने में कितना झमेला होता है, है ना? उसके बाद भी झमेला हो सकता है अगर आप, आपका भाग्य अच्छा नहीं निकला, लेकिन शादी के आयोजन में बहुत झमेला होता है। मतलब इजी वाली शादी करने की बात कर रहा हूँ, बाकी जनवासा और ये और क्या फजीयत होती है। तो अब ये प्रश्न बनेगा ना कि भगवान ने सोलह हजार एक सौ से कैसे कर लिया, और वहां तो उनके भाई बंधु भी नहीं थे। ओह अमेजिंग है, सत्यभामा थी, उनके सामने कर लिया। सत्यभामा ने तो, सत्यभामा ने तो कुछ ऑब्जेक्शन भी नहीं किया। ये तो हम लोग भूल ही गए, ये भूल गए ना, सत्यभामा के सामने ही शादी करे। सत्यभामा समझ रही हैं, उनसे पहले भी उनकी को वाइफ्स रह चुकी हैं कि भगवान अपने आप को विस्तारित कर सकते हैं, तो कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया। लेकिन एक बात अजीब सी है ना, पत्नी के सामने और नई पत्नियों को स्वीकार करना।
तो ये सब भगवान ने कैसे किया, उन्हें दिक्कत नहीं हुई? आप मेडिटेट कर पा रहे हैं इस बात को कि आप ज़्यादा नहीं सोचना, अपनी अपनी शादी को जब विचार कर लीजिए कितना झमेला होता है, मेकअप और ये और वो और उनको नए वस्त्र देना, सब कुछ नहाना धोना, सारा कुछ झमेला हुआ होगा। लेकिन उसके और वो सब मार काट के बाद, उधर मार काट का मैनेजमेंट नहीं होगा, कितने तो बाहर लाशें बिछी हुई हैं। जहाँ पे आपकी शादी हुई थी, जहाँ पे किसी की शादी हुई थी, बाहर लाशें बिछी हुई तो शादी कर पाएंगे? <laughs> एक एक पॉइंट पकड़िए आप, कितना अजीब सा लगेगा ना, अरे बाहर लाशें बिछी हुई अंदर शादी हो रही, लेकिन भगवान शादी कर रहे हैं, तो क्या कर सकते हैं। तो यह सब करने में भगवान को कठिनाई नहीं हुई। तो कहते उन्होंने यह कार्य स्वयोग माया, एक्चुअली योग नहीं, योग हटा दीजिएगा, स्वमाया अर्थात अपनी योग माया द्वारा किया। दूसरा इसको तोड़िए तो ऐसे होगा, स्व श्लोक यहाँ पे शब्द गलत लिख गया, स्व माया को ऐसे तोड़ेंगे तो होगा सु प्लस अमाया, एक तो होगा स्व प्लस माया और दूसरा होगा सु प्लस अमाया। कैच कर पा रहे हैं? हो जाएगा सु अमाया, मतलब सु का मतलब होगा सुष्टि यानी अच्छी प्रकार से, और अमाया अर्थात विमोह रहित रहते हुए किया। क्या मतलब है? भगवान को टेंशन नहीं हुई, अमाया मतलब अरे को अरे भैया कैसे शादी होगी, ये वो इतना झमेला ना, बड़ी आसानी से बिना अमाया, बिना किसी परेशानी के, बिना विमोहित हुए। विमोह का मतलब होता है समझ में नहीं आया क्या करना होता है, तो बिना विमोहित हुए भगवान ने कार्य कर डाला, उनके लिए आसान है। प्रभुपाद इसी बात को समझा रहे हैं कैसे किया। तात्पर्य, ब्रह्म संहिता में भगवान उनके असंख्य स्वांशों के साथ निम्नवत वर्णन हुआ। अद्वैतमच्युतमनादिमनन्तरूपम् आद्यं पुराणपुरुषं नवयौवनं च वेदेषु दुर्लभमदुर्लभमात्मभक्तौ गोविन्दमादिपुरुषं तमहं भजामि। मैं उन भगवान गोविंद की पूजा करता हूँ जो आदि भगवान हैं। वे अपने असंख्य स्वांशों से अभिन्न हैं। वे अच्युत, आदि तथा असीम हैं एवं नित्य स्वरूपों वाले हैं। यद्यपि वे सबसे प्राचीन पुरुष हैं, किंतु वे सदैव नवीन तथा युवा रहते हैं। तो ये श्लोक क्यों कोट किया गया? भगवान के विभिन्न स्वरूप हैं और वह वही व्यक्ति हैं। तो भगवान ने यहाँ पे अपने आप को प्रकाश विस्तार में विस्तार विस्तारित किया, एक साथ अपने आप को विभिन्न स्वरूपों में विस्तारित किया और वो सभी भगवान से अभिन्न है। ऐसा नहीं कि ओरिजिनल भगवान तो सत्यभामा के साथ हैं और जो बाकी सब शादी की वो सब डुप्लीकेट कृष्ण है, यह नहीं, वो सभी कृष्ण ही हैं। भगवान अपनी अंतरंगा शक्ति से स्वयं प्रकाश के विविध पुरुषों में और पुनः प्राभव तथा वैभव रूपों में विस्तार कर सकते हैं। अब मैं बिल्कुल भूल गया हूं कि प्राभव और वैभव विस्तार क्या होते हैं। वो जब पढ़ाया था chaitanya charitamrata में तब यह था, अभी एकदम भूल गया मैं, बड़ा कठिन होता है इस पॉइंट। लेकिन एक बात समझ में आती है, प्रकाश विग्रह होता है, भगवान अपने आप को विस्तार करते जाते हैं। इतनी बात यह कि जितने भी स्वरूप हैं वो देखने में एकदम कृष्ण जैसे ही होते हैं, वो वही, उनका स्वरूप में कोई भेद नहीं होता है।
अन्य जगहों में ऐसा हो जाता है कि वह मान लीजिए जो शंख चक्र गदा है उसका सीक्वेंस चेंज हो जाएगा या उनका स्वरूप थोड़ा अलग दिखेगा, लेकिन यहाँ पे स्वरूप और भाव में कोई परिवर्तन नहीं होता है, तो उसको प्रकाश विग्रह कहते हैं। ये सारे रूप एक दूसरे से अभिन्न होते हैं। भगवान ने विभिन्न भवनों में रह रही राजकुमारियों के साथ विवाह करने के लिए जिन रूपों में अपना विस्तार किया, वे उनमें से हर एक के अनुरूप होने से कुछ कुछ भिन्न थे। कुछ कुछ गुण भिन्न का मतलब ये केवल साइज में, मतलब अलग नहीं दिख रहे थे। वे भगवान के वैभव विलास रूप कहलाते हैं और उनकी अंतरंगा शक्ति योग माया द्वारा क्रियाशील होते हैं। ये कोई ऐसा नहीं है जैसे कि आप जैसे देखें कि आप प्राइम मिनिस्टर हैं, तो प्राइम मिनिस्टर अब एक चित्रपट पे यानी कि टीवी में उनकी फोटो अलग अलग प्रकार से दिखती है, तो ये है वो एक ही व्यक्ति हैं और वो एक बार में एक ही कार्य कर सकते हैं। मान लो रिकॉर्डिंग के समय ऐसे उसने हाथ हिलाया प्राइम मिनिस्टर ने, तो बाकी जगह भी ऐसे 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 हिलता चला जाएगा। देखा होगा आपने, अगर आप टीवी खरीदने कभी गए होंगे या कहीं इलेक्ट्रॉनिक स्थान में गए वहाँ बहुत सारे टीवी लगे रहते तो वहाँ एक जैसी बात चलती है, लेकिन भगवान ऐसा नहीं कर रहे हैं। इस अमेजिंग, जैसे मान लीजिए मान लीजिए ऐसा हो कि मैं ऐसा कर पाऊँ तो मैं यहाँ बैठा क्लास दे रहा हूँ तो दूसरे रूम में कुछ और कार्य कर रहा हूँ, तीसरे रूम में और कार्य कर रहा हूँ, देखने में बस यही लग रहा हूँ। ये बात है। नोट, ये भी टेंथ कैंटो से लिया गया है। इंद्र तथा अन्य सारे देवताओं को परास्त करने के बाद कृष्ण उस पारिजात को अपनी राजधानी ले आए। एक बार रोप दी जाने पर पारिजात वृक्ष ने रानी सत्यभामा के महल के बाग को मनोहर बना दिया। इस वृक्ष की सुगंध तथा मधुर रस के लालची भौरे स्वर्ग से ही इसका पीछा करने लगे थे। तब उन अव्यय महापुरुष ने प्रत्येक दुल्हन या वधू के लिए पृथक रूप धारण करते हुए एक साथ सारी राजकुमारियों से उनके अपने अपने भवनों में विवाह कर लिया। अच्छा, तो अब सीक्वेंस को समझ में आ रहा है कि ये सत्यभामा को लेके पारिजात लेके वापस, इससे तो ये समझ में आ रहा है कि द्वारका में शादी हुई। ये सब टेंथ कैंटो के ट्रांसलेशन ही रखे गए हैं, मैं कुछ अलग से नहीं लिया हूँ। So that's a research topic, will think about it. चलिए पढ़ लेते हैं। तब उन अव्यय महापुरुष ने प्रत्येक दुल्हन या वधू के लिए पृथक रूप धारण करते हुए एक साथ सारी राजकुमारियों से उनके अपने अपने भवनों में विवाह कर लिया। अचिंत्य कृत्य करने वाले भगवान निरंतर अपनी प्रत्येक रानी के महल में रहने लगे, जो अन्य किसी आवास की तुलना में अद्वितीय थे। वहां पर उन्होंने अपनी मनोहर पत्नियों के साथ रमण किया। यद्यपि वे अपने आप में पूर्ण तुष्ट रहते हैं और सामान्य पति की तरह अपने गृहस्थ कार्य संपन्न किए। इस तरह उन स्त्रियों ने लक्ष्मीपति को अपने पति के रूप में प्राप्त किया, यद्यपि ब्रह्मा जैसे बड़े से बड़े देवता भी उन तक पहुंचने की विधि नहीं जानते। अभी बहुत इंटरेस्टिंग बात, अभी एक भक्त ने प्रश्न किया कि क्या वह राजकुमारियां लक्ष्मी जी थीं? हम नहीं जानते, मुझे इसके बारे में नहीं पता। लेकिन अगर हम सामान्य बात समान रूप से देखें तो देखिए, एक, एक निम्न अवस्था में कोई भक्त है और उसको भगवान की कृपा से वह अवस्था प्राप्त हो रही है जो बड़े बड़े देवताओं को भी प्राप्त नहीं होती।
ये आपने अपने आंखों से आप यहाँ पे देख रहे हैं। इसलिए यह नहीं सोचना चाहिए कि मनुष्य जीवन अगर देवताओं की तुलना में हीन है, छोटा है, तो वह देवताओं से बड़ी उपलब्धि कैसे प्राप्त कर सकता है। Is that okay? भगवान की सच प्रॉपर साधन स्वीकार करे तो भगवान का नाम उच्चारण करे, भगवान की भक्ति करे, तो मनुष्य जीवन से ही एक ही जीवन में भी वह भगवान का पार्षद बन सकता है, जैसे कि नारद जी बने थे। बने हैं कि नहीं बने? एक ही जीवन में बन गए कि नहीं? वैसे भी जिस जीवन में आप बनेंगे, हम बनेंगे, वो तो वही जीवन होगा ना। <laughs> है कि नहीं? तो ये कैसे कह रहे हैं कि इस जीवन में नहीं बन सकते? मैं आप ही लोग को नहीं बोल रहा हूँ, मैं केवल अप, मैं अप, स्वयं पे विचार कर रहा हूँ कि जहाँ कहीं भी मैं कुछ कमी कर रहा हूँ, आलस कर रहा हूँ, क्योंकि मैं, क्योंकि मैं कर रहा हूँ, तो मैं ये सोच रहा हूँ कि इस जीवन में तो बन ही नहीं सकता, लेकिन साधन तो हमने बहुत प्रबल स्वीकार किया है ना, श्रीमद् भागवतम, भगवान का नाम। तो अगर हम थोड़ा प्रयास करें कि अपराध से हम बचें और फोकस करें भक्ति में, तो संभावना ज़्यादा इसकी है कि हम भगवान के पार्षद बन जाएंगे। प्रभुपाद जी से भी पूछा गया था कि सोलह माला का जप और चार नियमों का पालन ये इतने सही हो जाएगा, मतलब इतने सही मैं भगवान का पार्षद बन जाऊंगा, है ना? बहुत आसान लगता है ना, क्योंकि अन्य चीज़ों के लिए तो बहुत मेहनत करनी पड़ती है। एक, एक बात माता जी बता रही थी, तीस हज़ार की नौकरी के लिए अठारह घंटे पड़ती थी वो। तीस हज़ार तो बहुत ज़्यादा नहीं होता है। एक भक्त बता रहे थे कॉल सेंटर में वो काम करने गए तो रात के दस से लेकर सुबह के सात बजे तक नॉन स्टॉप सीट छोड़नी नहीं होती थी, केवल वॉशरूम के लिए उठ सकते थे। इजी ना? यहाँ भक्त कहते हैं हम दो घंटा जप में कैसे बैठे, तो मान लो वही भक्त को बोलूँ तो वहाँ कैसे बैठते थे, कुछ मिलते होंगे बीस एक हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार जो मिलता होगा। हमको बहुत अच्छी बात लग रही थी। महाराज बता रहे थे कैसे देखिए कलकत्ता से वृन्दावन से दिल्ली डेढ़ सौ किलोमीटर है और कलकत्ता से दिल्ली बहुत दूर है, लेकिन अगर हवाई जहाज पकड़ ले तो यहाँ से शायद तीन घंटे लगते हैं दिल्ली के लिए। मैं हैं सही बोल रहा हूँ, तीन घंटे लगते हैं, वहाँ से डेढ़ घंटे में पहुँच जाएगा व्यक्ति। तो दूर है ठीक है, लेकिन साधन जो पकड़ा है वो अगर प्रबल है तो व्यक्ति बहुत जल्दी पहुंच सकता है। तो ये साधन है भगवान की भक्ति का। और अपने को नम्र भाव में रखे कि भगवान मैं तो बहुत अयोग्य हूँ, अगर आप सहायता नहीं करेंगे तो मैं कैसे चलूँगा, मुझे पता है मेरे से बहुत अपराध होते हैं, आप प्लीज़ उसको क्षमा कीजिए, आप मेरी हेल्प कीजिए, मैं जो अपराधों को मैं नहीं जानता हूँ, जानता हूँ जो कुछ भी, उनसे मुझे बचने का प्रयास, उनके बचने की शक्ति दीजिए, लाइक that. तो आप भगवान से प्रार्थना करेंगे तो भगवान तो अंदर बैठे हमारी सिंसियरिटी को देख ही रहे हैं ना।
यहाँ पे उन्होंने सिंसियरली इच्छा ही तो व्यक्त करी। यह भी नहीं वर्णन आया है कि सब हल्ला कर रही हैं, हमारा पति कैसा हो, श्री भगवान श्री कृष्ण जैसा हो, ऐसे कोई यलगार कर रही हूँ, ऐसा भी कुछ नहीं बोलनी। ऐसी लड़कियाँ कैसे बोल सकती हैं? ऐसा तो नहीं बोल सकती ना, झंडा लेकर के आ जाएंगे, ऐसा तो नहीं कर रही है, इच्छा ही व्यक्त करी ना। वेरी इंटरेस्टिंग। लालसा, वे उनके प्रति निरंतर बुद्धिमान वृद्धिमान सॉरी वृद्धिमान अनुराग का अनुभव करती। समझ गए? अनुराग का मतलब और प्रेम बढ़ रहा है, और प्रेम बढ़ रहा है, और तृष्णा बढ़ रही है कृष्ण की सेवा करने की। उनसे हंसी युक्त चितवन का आदान प्रदान करती और हास परिहास तथा स्त्रियोन्वित स्त्रियोन्वित लज्जा से पूर्ण नित्य नवीन घनिष्ठता का आदान प्रदान करती। यद्यपि भगवान की प्रत्येक रानी के पास सैकड़ों दासियां थीं, तो भी वे भगवान के पास विनय पूर्वक जाकर उन्हें आसन प्रदान करके, उत्तम सामग्री से उनकी पूजा करके, उनके पावों का प्रक्षालन करके तथा मालिश करके उन्हें खाने के लिए पान देकर, उन्हें पंखा झलकर, उन्हें सुगंधित चंदन से लेपित चंदन लेप से लेपित करके, फूलों की माला से सजाकर, उनके बाल संवार कर, उनका बिस्तर ठीक करके, उन्हें नहलाकर तथा उन्हें विविध उपहार देकर स्वयं उनकी सेवा करना पसंद कर देती करती। ध्यान दीजिए कि इस इन सब सेवा में स्लैश स्लैश नहीं था, समझ में आया? उन्हें पंखा दे जल कर, या उन्हें सुगंध चंदन लेप से लेपित करके, या फूलों की माला से सजा कर, या ऐसा नहीं था, सारी सेवाएं खुद करती हैं। तो कोई माता जी कह रही हैं कि वह कृष्ण की पत्नी बनना चाहती हैं, तो भैया बहुत सेवा है <laughs> बहुत सेवा है, न, ऐसा नहीं है कि थोड़ी सेवा बन <laughs> बन जाएगा तो हजार बार पहले सोच लेना, सोने का भी टाइम नहीं मिलेगा, खूब सेवा है। एनी how सेवा में असीमित आनंद है। तो ये सब हमने सुना, उम्मीद है कि बातें आपको अच्छी लगी होंगी, समझ में आएगा। आगे भगवान और असुरों का वध करेंगे। अब मेरे सामने एक बात है कि अगले अगले श्लोक में बहुत सारे असुरों को भगवान मतलब उद्धव जी भगवान से मरवा देंगे। तो श्लोक क्या है जरा देख लें एक बार। आठवां नहीं, नौवां में तो आसान है, ठीक है। तो काल यवन के बारे में है और शल्व के बारे में है। तो अब अगर आप लोग चाहें तो हम उसको डिटेल में सुना सकते हैं, थोड़ा सा डिटेल में हम बताएंगे तभी अच्छा लगेगा, नहीं तो जिन्होंने कभी कृष्णा बुक नहीं पढ़ी है तो समझ नहीं पाएंगे कि जरासंध का वध कैसे हुआ, शल्व का वध कैसे हुआ। तो इसी प्रकार से चलेंगे, जो श्लोक रहेगा उसे रहेगा, उसके बाद आगे हम एक्शन मूवी दिखाएंगे। उम्मीद है कि आप लोग को, आप लोग भी एक्शन मूवी के टेस्ट को आस्वादन कर रहे होंगे। बीच में थोड़ा सा यहाँ पे थोड़ा सा मतलब <laughs> रोमांस वगैरह आ गया बीच में, तो अभी कल से फिर हम लोग एक्शन मूवी शुरू करेंगे। Thank you all very much. Shrimad bhagavatam की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।